तो हाई दोस्तो आप लोग कैसे उमीद करते बहुत बढ़ी आउंगे दोस्तो आज दोस्तो राजगाट आया हूँ जो देखिए उधर गुरु भूरक नाथ है और यहां पर राम घाट है जो यहां पर बाढ़ के वजे से यहां पर पुरत तबाही मच गया था जैसे कि देख लिए हम आप लोग को आगे दिखाते हैं और देखिए दोस्तो एरा राजगाट पूल और यहां भी देखिए सब पानी से बहु गया था और दूर दूर फूरा पानी ही दिखाई दे रहा है और देखिए यह बीद कुछ दिखाई नहीं देता था लेकिन इस समय दिखाई देने लगा है क्योंकि दूर पानी घट रहा है बहुत केजी से और बहुत खुशी की बात है और यहां भी सब पानी सभर गया था एदम तुरा यह भी नहीं दिखाई देता था और आगे एक मंदीर है जो उसमें भी पानी चला गया है और देखी एरा मंदीर सब पानी सभर गया था लेकिन इस समय दिखाई देने लगा है और जैसे कि देखी इधर सब गुरा गाउं ही दूब गया है और यहां पर एक नाव चलाए जा रहा है जिसके सब्जी उब्जी लेना रहे है तो समनाव से आ रहे हैं लेने के लिए और यहां पर घूमने के लिए बहुत दूब दूब से आते थे लेकिन इसमने बार के वज़े से सब आनाई रहे हैं गूमने के लिए और देखी ए सब घर है और गर में रहने वाले सब दूसरे स्थान पर चले गया है यहां देक पुरा पानी से अधम पुरा भर गया है गर और बहुत खुसी की बात एह है कि यहां पनी घट रहा है बहुत तेजी से और आप देखे ए सब नाव चलाए जा रहा है एक दूसरे के हेल्प करने के लिए और देखें गुरु गुरत चना चाहिए और इधर रामघाट चाहिए और देखें दूर दूर इदम पानी ही पानी दिखाई दे रहा है और सब यह दिखाई नहीं देटा था लेकिन उस समय दिखाई दे रहा है और देखें एभी सब पानी से डूप गया था और इस समय दिखाई देने लगा है जोकी पानी घट रहा है बहुत तेजी से और यहां के राने में वाले एदम सब करिसान हो गये थे और देखिए दूर दूर योदम सब पानी हो गया था लेकिन इस समय पानी घट रहा है बहुत खुशी थी बात है